महराष्ट में हुए सत्ता संगर्ष के बाद एकनाच शिंदे महराष्ट के नए मुख्यमंतरी के तौर पर उन्यन शपत ली है और एक्षन में पहले ही दिन से दिखाई दे रहे हैं आज डिजास्टर मैनेजमेंट की बैठक उप मुख्यमंतरी देवेंदर फटनवीस के साथ बात करने के लामारे साथ खुद मुख्यमंतरी साहब है सर एक्षन में पहले ही दिन से नजर आ रहे हैं मैं एक कारे करता हूं और इसलिए एक पार्टी वरकर के हैस्चेत से ये एक्षन मुड में आज भारी बारिश हो रही है कई बर किसी का नुकसान नहों इसलिए मैंने डिजास्टर मैनेजमेंट की बैटक लिए उसमें मुख्यमंतरी शामिल थे सभी विवाग के लोग थे आर्मी नेवी एर फोर्स एंडियारे और सभी विवाग उसमें मोजूद थे सभी लोग अलर्ट है सभी परिस्थिती को प्रिवेंट करने के लिए और फेस करने के बिडिया वाले भी लगातारे खबरे बता रहे थे कि देवेंद्र फट्नवीस मुख्यमंतरी होंगे और आप मुख्यमंतरी होगा और वो डेपीडी सीम होगा ये कहानी क्या है थोड़ा सा आपको कब पतल कल देखिया मैं यहां पर आया क्लेम करने के लिए और राजिक गवर्नर साप के पास इतने फास्ट सब होगा तो मुझे मेरे लिए भी आने एक्सपेक्टेड था फास्टीजे हो गई मुझे भारतिये जन्तापाटी ने मुख्यमंतरी के रूप में समर्तन दिया मैं उनको दिल से उनको धन्यवाद देता हूं स्वागत करता हूं आदर निया प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी जी का भी मैं धन्यवाद करता हूं हमारे केंद्रिय ग्रोह मंतरी अमिशा जी का भी धन्यवाद देता हूं उनको पार्टी के जेपी नड़ा जी जो अद्यक्स है उनका उनकी उसमें अहम भूमी का रही है और हमारे पास 50 विदायक, उनके पास 115 से ज्यादा विदायक और इतनी बड़ी संक्या होने के बावजूद, आज उन्होंने एक मैं कहूंगा, एक शिवसेना प्रमुग बाला से ठाकरे जी का एक शिवसेनिक है, मैं और मुझे समर्तन दिय यह बहुत बड़ी बात है, यह बड़पन है उनका, और निचे तुरुप से उन्होंने जो विश्वास जताया है, वो विश्वास पूरी तरह विश्वास पर खरा उतरने की कोशिन में करूंगा, यह खबरे सामने निकार कराई कि जब उन्हें यह बताया गया तो उनके आ बड़ा बनाया, सरोच पत पर बिठाया, अभी पार्टी कहती है, तुम्हें यह जिम्मेदारी निवानी है, तो पार्टी का आदेश मेरे मेरे लिए अंतीम है, आज जब कल आपने मुख्यमंतरी पत की शपत लिए, आज उद्धव ठाकरे साहब ने प्रेस कांफरेंस की है उसमें कहा कि एकनाच शिन्दे शिवसेना की मुख्यमंतरी नहीं है, इसको बयान को आप कैसे देखते हैं, क्योंकि आप लगातार कह रहे है कि शिवसेना हमारी उद्धव साहब हमारे निता है, और अब वो कह रहे है कि आप शिवसेना की मुख्यमंतरी नहीं है, मैं शिव बिलना नहीं चाहता हूं समय पर जरूर बुलूंगा आपने ये सब कर कैसे दिखाया लगातार क्या आप मुख्यमंतरी पहले आप सूरत निकल गए फिर गोहाटी लगातार आप लोगों की बैठे के चल रही थी आपको एक पता लगा कि आपको मुख्यमंतरी बनना और ये कै इसे हो पाया क्योंकि शरत पवार आपकी तारीफ कर रहे है पूने में देखिए शरत पवार जी देश के बड़े नेता है काफी उनका तजुर्वा है मैं एक छोटा कार्य करता हूं लेकिन एक ही कहूंगा मैं एक तरफ सत्ता बड़े-बड़े लोग बड़े-बड़े ने है यह बहुत बड़ी बात है यह अहतियासी घटना है चोटी मुटी बात नहीं है आज हम देखे तो एक कार्पोरेटर एक ग्राम पिंचे सदस भी इदर से उदर जाता नहीं यह पचास विदायक क्यों चले गए एक वैचारिक भूमी का लेकर यह आइडोलेजी बाड़ा स लेकर यह सब पचास लोग मेरे साथ आए यह चोटी बात नहीं है मैं उनको धन्यवाद देता हूँ आज जो भी मैं मुख्यमंत्रीपत की शपत ली हुई है इसकी वज़ा इसका पूरा क्रेडिट जो है वो पचास विदायक लोगों का है जैसे आप कह रहें कि उनका क्रेडिट है लेकिन नजरे बनी हुई थी आपकी कल की पहले क्याबिनेट पर जिसमें मेट्रो कारशेड को लेकर आपने एक बड़ा निरने जो है वो लेते हुए आप दिखे आपने महादिक्ता को भी कुछ निर्देश दिये क्या आप मुंब कि हम लोग जितने भी प्रकलप है जितने भी प्रोजेक्ट है उसको उम लोग समय निर्दारी समय पर किम बिल्कुल बिफोर टाइम उसको मुलोग क्लेट करना चाहते और जिस प्रोजेक्ट में जनता का ही राज का ही हो वही about काम मूलोग अमारी सरकार करेगी emo हो जनता काहित और राज काहित देखकर यहां निरने लेंगे कुछ सवाल है कि कानूनी मामला फसा हुआ है शिव से ना कहरें कि आप लोगों को निलंबित कर दिया जाएगा आप लोगों के खिलाब डिस्कौलिफिकेशन के अल्रेडी अपिल किये जिसमें आपका भी नाम है अद्यक्षपत का चुनाव है आपको लगता है कि वो लोग डिस्कौलिफाय हो जाएगे किसका विप चलेगा उन्होंने कोशिश तो कर ली डिस्कौलिफिकेशन का नोटिस दिया सुप्रीम कोट ने उसको स्टे दिया हुआ है अभी कल परसो स्पीकर का चुना होगा उसके लोगों को पहले डिस्कौलिफिकेशन की नोटिस दिया फिर और लोगों को भी कोशिश की अभी कल परसो तीन तारीक को स्पीकर चुना होगे उसमें ट्रस्टोट होगे और इसमें फिर आज कोट में गये थे हमारे को या कहते है शुब कामनाय देते है सरकार अच्छा चला अच्छा काम करो और यहाँ पर कोट में जाते हैं लेकिन सुप्रिम कोट है हमारे को न्याई देउता पर भरोसा है हम कोई भी इलीगल काम नहीं कर रहे हैं इस राज्य में और देश में कॉंस्टिटूशन है रूल्स है कानून है उसके मुताबिक हम लोग काम कर रहे हैं इ इस वक्त उद्धाव ठाकरे साहब के साथ है क्या उन्होंने आपके सरकार के पक्ष्मे वोट नहीं किया तो क्या वो डिस्कौलिफाइ होंगे आपकी सरकार की क्या भूमिका है समय आने पर सब पता चलेगा समय आने पर हम लोग आपको जरूर बताएंगे प्रताब सरनाइक का मामला कभी पहले हो चुका है प्रताब सरनाइक का कुछ भी ऐसा एडी का नोटिस अभी उनको दिया गया नहीं है और ऐसा कोई भी विदाएक जो हमारे साथ है उसके अपर कोई भी नोटिस यह नहीं हुई है और यह साब जूट है यह किसी भी तरह से यह खुद लोग अपनी मर्जी से इतने बड़े संक्या में एक जूट हुए है यह कुछ अजेंडा है उनको तकलीब है उनकी समस्या है यही कारण है इसका आत्म परिशन करना चाहिए नकी उनको बदिनाम करना चाहिए इतने बड़े संक्या में अगर विधाएक लोग जो तीन तीन चार चार लाक लोगों ने उनको चुन कर दिया है यह अपनी अपनी जगह पर बहुत मजबूद है और ऐसे निरने लेने के ब अधाई दी बात हुपाई आपकी उन्होंने ट्वीटर पे बजाई दी उया मैं उनका आवारी हूं उनको मैं धन्यवाद देना चाहता हूं शुकर अशार वक्त निकालने के और बात करने के लिए तो नए मुख्यमंतरी एकनाच शिंदे जबरदस तरीके से उन्होंने कारेबार सबालने के बाद से तेजर रफ़तार से काम शुरू कर दिया है और कई सवालों पर उन्होंने अपने बेबाग जवाब दिये कैमरा परसन आसीप के साथ रौना कुकडे, ABP News, मुंबई